अब्रस्टूडिंस वेल्कम टू एट इन इन इस पेशल वीडियो में आपके सामने टॉपिक रेकर आया हूं इनिमल फीडियो का और इस टॉपिक में हम बाते करेंगे मसल कॉंट्रैक्शन की टॉपिक जो है वो रहेगा आपका मसल कॉंट्रैक्शन कि किस तरीके से मसल कॉंट्रैक्शन होती है खासका स्केल्टिन मसल में कॉंट्रैक्शन तरीके से में देखने को मिलता है इस मसल कॉंट्रैक्शन की मेकैनिजम क्या रहती है वो हम इस टॉपिक में इस टॉपिक में इस टेशन में डिसकस करने वाले हैं सबसे पहरें आप इस मसल फैसिकल में आप देखेगा तो कई सारे आपको क्या देखने को मिलेंगे मसल फाइबर देखने को मिलेंगे एक मसल फाइबर बना देता हूं इस मसल फाइबर में आप देखेगा तो कई मायो फाइबर आपको देखने को मिलेंगे तो एक myofibril और यह जो myofibril है इस myofibril पर ही आपको क्या देखना को मिलेंगे स्थार को मिलेंगे तो मैंने आपको तीन यूनिट बताई है जो आपको सबसे पहले यहां से ध्यार में रखनी है outer to inner तीन यूनिट दहां रखोगे तो inner जो जो सबसे बड़ी यूनिट आप देखोगे that is muscle fascicle आप का कहेंगे muscle fascicle आप कहेंगे और muscle fascicle के बार में जो उससे lower unit आप देखोगे that is muscle fiber that is muscle fiber और जब से सबसे lowest unit जहां actual muscle contraction happen होता है उससे आप क्या कहेंगे myofibril और इसी myofibril पर आप देखेगा आपको देखने को मिल जाएंगे sarcomere इसी पर आपको किया देखने को मिल जाएंगे sarcomere और sarcomere actually क्या है contraction unit है actually contract होती है unit को हम क्या कह देते है sarcomere कह देते है और यहiegen sarcomere thin protein और thick protein से बना हूवा होता है इस सारकोमीर की स्ट्रक्चर हम देखेंगे तो पुछ इस तरीके से हमें एक Z-Line देखने को मिलेगी और इस Z-Line के साथ असोशेट थिन फिलामेंट और थिक फिलामेंट आपको देखने को मिल जाएंगे जो आप देखेंगे एक एक टैटीन प्रोटीन से आपके पास थिक फिलामेंट जूलर दे Whoo रहेंगे और इनी के बीच में आप देखोगे तो आपको एक टीन है जो थिन फिलामेंट है वह देखने को मिल जाएगा इन फिलामेंट है यह बने होते हैं एक टीन के तिन फिलामेंट है ये किसके बने होंगे एक टीन के बने होंगे और जो थिक फिलामेंट है वो किसके बने होंगे मायूसीन के बने होंगे वो किसके बने होंगे मायूसीन के बने होंगे और थिक फिलामेंट और तिन फिलामेंट का जो अरेजमेंट है आगर आप सको सार कोमियर की लेंद पूची जाय तो दो जे lawyers की डिस्टंस क्याए अब दीखु A कि अब दीकिएगा इस इसंगेंड में दो तीन बातें आपको ध्यान में रखनी है कि अभी तक मैंने कुछ इस तरिके से बाते कर रही है आपके सामने और इसमें हमने देखा है जिसमान लेजी की एक एक ठीक फिलमेंट बना रहा हूं है इसका माशील का बना हुआ है और इसके पहले लिए आप देखेंगे तो आपको ठीन फिलमेंट भी देखने को मिल जाएंगे अब देखेगा इस एक सारको मेर में ये जेड लाइन है और इस जेड लाइन के बीच में आप देखोगे तो तीन तरीके के बेंट देखने को मिलेंगे एक आपको I-Bend देखने को मिलेगा जिरहां सिर्फ आपको only 18-Bend ही देखने को मिलता है इसको आप Iso-Metric Bend भी कह सकते हैं इसको Iso-Metric Bend भी कह सकते हैं कि मैं कहूँ कि सिर्फ ये वाली जगए ये वाला portion जो है ये I-Bend कहला दिया एसे ही A-Bend आपको A-Bend भी देखने को मिल जाएगा जहां आपके पास 18-B involved रहती है और Myosin भी involved रहती है मतलब thick filament, thin filament दोनों देखने को मिल जाएगे इसको आप N-Iso-Metric कह सकते हैं N-Iso-Metric कह सकते हैं कि जहां A-Bend भी होगा और I-Bend भी होगा मतलब ये Bend को E-Bend का इसी reform में आपको एक situation ACB देखने को मिल जाएगी जहां सिर्फ और सिर्फ आपको H-Bend E देखने को मिलेगा और H-Bend का मतलब क्या होगा सिर्फ और सिर्फ मायोसin ये बात आपको सबसे पहले जाएगे I-Bend का मतलब only machine isometric बबेंड भी इसको कह देते हैं E का मतलब 15 और mycine तो anisometric भी कहते हैं H का मतलब only machine भी कह सकते हैं अब जब muscle contraction होता है when muscle contraction happen तो उस दुरण आप देखोगे सारकोमियर की length reduce हो जाती है उस दुरण आप देखेंगे सारकोमियर की length क्या हो जाएगी छोटी हो जाएगी और सारकोमियर की length छोटी हो जाएगी तो जो H-Bend है उसकी length भी आपको छोटी देखने को मिलेगी बब only machine है वो भी contact हो जाएगा ऐसे ही जो I-Bend है जहाँ only actin है वो भी क्या हो जाएगा वो भी reduce हो जाएगा लेकिन जो A band है जहां 18 और माईशीन दोनों है उसमें किसी तरीके का कोई change नहीं आएगा कोई change आपको देखने को नहीं मिलेगा similar condition में जब muscle relax होगी जब muscle relax होगी when muscle relaxed yeah कि उसकांटनने आप देखिएगा फिर से सार को में लेन्थ वापस अपनी नौइर में पोजिशन में यह कि कि तार को मिःर नेंथ आपनी नॉर्मल पोसुचिशन में एच भी पिर सेसे अपनी नॉर्मल पोजिशन में आई बेंड फिट से अपनी नॉर्मन पोजिशन में लेकिन ए बेंड अभी भी ऐसा बेंड होगा जिसमे किसी परकार का कोई भी चेंज नहीं होगा तो कहने की बाद जब कभी में असल कॉंट्रक्शन होगा तो ए बेंड आपके पास ऐसा होगा अब यह कोई चेंज नहीं आएगा अब यह कॉंट्रक्शन होगा कैसे इसके पीछे थोड़ा सामें लेकर चलता हूँ आपको किस तरीके से मायोशीन हेड जो ग्लोबलर हेड होता वहाँ एक्टिपेज एक्टिवीटी होती है उसकी थोड़ीशी चर्चा करता हो ना तो अगर माल लीजे कि यह मायोशीन की स्ट्रक्शर है इस मायोशीन में आपके पास यहाँ ग्लोबलर एक्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर्टिपोर् मयोशीन इंटरेक्टिंग साइट किसे जुदी रहती है ट्रोपो मयोशीन से एक्टीन ये क्या आपके पास एक्टीन फिलामेंट है और इस एक्टीन फिलामेंट पर आप देखेंगे तो आपको ट्रोपो मयोशीन के लिए देखने को मिल जाएगी ट्रोपोमयोशीन इसको covered करके रखती है और इस ट्रोपोमयोशीन को भी stabilize करके रखती है एक और protein जिसको कहा जाता है ट्रोपोनिन जिसको आप क्या कहेंगे ट्रोपोनिन ये ट्रोपोनिन इस ट्रोपोमयोशीन को stabilize करके रखती है जाट ट्रोपोनिन की जब बात करेंगे तो ट्रोपोनिन तीन सबिनिट की बनी होती है एक सबिनिट सी सबिनिट होती है एक आई सबिनिट होती है एक आपके पास टी सबिनिट होती है जो सी सबिनिट होती है वो केल्सियम बाइंडिंग सबिनिट होगी LCM finding sub minute होगी जो I sub minute होती है वो inhibitory sub minute होगी और जो T sub minute होगी वो tropomyosin antiretic sub minute होगी जब actin की site पर myosin antiretic site available नहीं हो रहे होती है तब actin को cover करके को रखती है tropomyosin इस tropomyosin tropomyosin interacting sub minute जब muscle contract नहीं हो रखी होती है जब इस actin को कोण cover करके रखती है यहीं tropomyosin cover करके रखती है इसी का मतलब inhibitory sub minute भी आपको यहीं देखने हो मिल जाती है देकि जब हमें contraction करना होता है जब contraction करना होता है उस दोरान केल्चेम है वो आकर कहाँ जोड़ता है केल्चेम पारिटिक साइट पे तरफ अब केल्चेम कहाँ से है इसका कहाँ नहीं अलग है लेकिन उससे पहले में आपको myosin की structure बता देता हूँ myosin की structure आप देखोगे तो कुछ इस तरह के की आपको देखने को मिल जाती है इस तरह के की structure आपको myosin head की देखने को मिलेगी यह माल लिजिए myosin head है जब myosin की structure हम देखते है तो myosin की head पर आप देखिएगा तो आपके पाद दो site available देखेगी myosin की head पर हमेशा दो site आपको available होती ही दिखेगी एक site आपको देखने को मिलेगी ATPS site तो ATPS site कहाँ देखने को मिलेगी myosin head पर जबकी एक 13 binding site भी आपके पास होगी 13 के साब myosin internet करेगी तो 13 interaction site भी एक 13 binding site भी आपको यहाँ देखने को मिलेगी तो हमें exam में पूचा जा सकता है कि 13 binding site को कहाँ देखने को मिल किये मायक्शिन हीड पर देखने मिलती है ATPS साइट आपको कहां देखने मिलेगी 18 Binding साइट पर देखने मिलेगी यह इतना पार्ट इसमें आपको तेल के फॉर्म में नज़र आ सकता है इसके अलावा आपको हीड के फॉर्म में नज़र आ सकता है हीड भी आपको यहां देखने को मिल जाती है ठीक है यह बात है कि इसकी globular head की बाते हुई जिसमें हमने 18 filament और मायक्शीन filament की बाते कर दो अब muscle contraction के दोरान क्या होता है वो चीज़े थोड़ी सी हम देखते है जब muscle contraction हो रहा होता है जब muscle contraction हो रहा है तो यह मैं थोड़ सा आगे बात कर लेता हूँ कि जब केलचियम बैंडिंग के साथ मयोशीन interaction होती है अगर कोंट्रक्षन के बात कर रहा हूँ कि जब केलचियम बैंड होगी केलचियम सबसे पहले जब हम देखते है मसल कोंट्रक्षन होगी केलचियम का करेगी प्रोपोनिंग के साथ बैंड होगी केलचियम बैंड होगी प्रोपोनिंग के साथ और प्रोपोनिंग की भी कौन सी सब यूनिट के पास प्रोपोनिंग सी की सब यूनिट के साथ जैसे केलचियम इंटरेड करेगी ट्रोपोनिन वहां से डिसोशेट हो जाएगी ट्रोपोनिन वहां से डिसोशेट हो जाएगी कहां से ट्रोपोमयोसिन से और ट्रोपोमयोसिन से ट्रोपोनिन अलग हुई तो ट्रोपोमयोसिन डिस्टेबलाइज हो जाएगी ट्रोपोमयोसिन ्टे स्टेबलाइच रख और रोपर मैंशीन बीस्टेबलेसन सऑने तो मैंशीन हेड़ पर है किरेंटी इंटराक्टिंग साइट वह एक्स्पॉज्जज भidas गी या एक्टीन मेंशी रिट्रैक्शन गैसिट इक्स प्चॉज बेसे एगि पिन एक्टीण साइट क्षेब एक्टिन और सिस से लगत है मायशीन इंट्राक्टिंग मायशीन एक्टिंग साइट एक्टिन मायशीन के साथ क्रोस ब्रीज बनेगा क्रोस ब्रीज cycle start और cross cycle start होगी तो सारको मेर की लेन चोटी हो जाएगी और सारको मेर की लेन चोटी होगी सारको मेर की लेन चोटी होगी तो हमें क्या देखने को मिल जाएगा मसल कॉंट्रेक्शन देखने को मिल जाएगा मसल कॉंट्रेक्शन देखने को मिल जाएगा तो किस तरीके से हमने देखा कि एक्टीन और मायशीन जो फिलमेंट है उनका रेजमेंट रहता है एक्टीन की स्टक्चर में कौन-कौन सी प्रोटीन इस्टरशेट होती है मायशीन की स्टक्चर में कौन-कौन सी प्रोटीन असोशेट होती है सबस्द रिके से एकतिन और मायस्टिन एंटराक्ट करती है केल चैन बेंडिक से किस उस्त अिस नकार जाती है वह सब्स्राइब Til टीक? ऊचो